तो जानोगे और जानोगे तो समझ देखिए महराज लेकिन बात तो समझ नहीं की है मुझा और मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं एक महीने में कैसे ये फैसला सुना पाऊँगा कि कर्म बड़ा है या किस्मत इस पहली को सुलचा पाना थोड़ा कठिन है उपाय एक ही है हमें खोद चल कर पता करना होगा तयार हो जाओ मुझा हम इसी वक्त भेश बदल कर भ्रमन के लिए निकलेंगे और पता कर कर के ही लोटेंगे कि किस्मत बड़ी है या कर्म भेश बदल कर और जादू का प्रयोग नहीं करेंगे जल्दी कुछ करना होगा वरना ये घोड़ा सारे बजार को मैदान बना देगा हट गई घंगोर घटा लेकिन तुम दोनों हम तो यातरी है याजमान भटक रहे है धन्यवाद मेरा नाम है जल्कार और मेरी आग से नहीं बच सकता कोई भी कलाकार तुम दोनों भी कलाकार हो और अब बटकने की जरूरत नहीं मैं समुद्री व्यापारी हूँ तुम दोनों चलो मेरे साथ जी पहले कभी गए हो समंदर में नहीं पर तुम दोनों वीर हो कोई बाक नहीं कल बंदरगाह पर मिलो पोटली इतनी बड़ी खोली तो मिली एक दमड़ी क्या किस्मत है हम सही वक्त पर आ गई यहां और इस तुंदुमल को बचा लिया और नौक्री भी मिल गई लेकिन अगर हम उस घोड़े से इसे नहीं बचाते तो यह सब नहीं होता यहां बहुत लोग खड़े थे लेकिन कर्म सिर्फ हमने किया तूफान आने वाला है क्या तूफान है रे पर गया रे बापू इस में तरने की कुप अब से शलो देखते हैं हमें जल्दी यहां से निकल जाना होगा यहां रुके तो खत्रा बाढ़ जाएगा बापू जीरो का रास्ता तो खत्रों से भरा होता है जजमान पता नहीं क्यों होता है तुम जाओ जल्दी लंगर उठाओ यह रसी तो लग तक फास गई है मुझे बचा लो नीचे जाकर लंगर को निकालना होगा और नहीं निकले तो रसी काट देना तू यही उपर से रसी काट दे पाप लगेगा इसकी बातों पे मत ध्यान दे गंटी मंदिर की जिंदा रहेगा तभी तो बजेगी लेकिन एक वीर पुरुष कायरता का काम कैसे करेगा तो वीर नहीं है काट देरसी तभी बजेगा गंकोर गटा तुवेदा हटा बज गए अब तो मानोगे न महराज की किसमत अच्छी थी लेकिन अगर हम जान को संकट में डाल कर नीचे नहीं गए होते तो इसलिए ये कर्म की वज़े से भी हो सकता है लेकिन अब क्या करें जहलकार ने पश्चिम की तरफ कोई टापू देखा था शायद उधर ही चलो चलो बापू तैर कर मुंजा आओ माराज विक्रमदित्या और जादूई मुंजा आप कौन है रिशी और हमें कैसे पहचान दें जब ग्यान का प्रकाश होता है तो सब साफ साफ नजर आने लगता है लेकिन हमें आश्चरिया है कि आप क्यूं साफ साफ नहीं देख पाए कि किस्मत बड़ी है या कर्म क्या आपको ये भी पता है कि हम ब्रमण पर क्यूं निकले हैं जाओ विक्रमदित्या वो जहाज यहां तुमारा ही प्रतिक्षा कर रहा था अपने राज्य जाओ वहां लोगों को तुमारी जरूरत है ये जादूई माला है इसे पहनोगे तो तुम इद्रिश्य हो जाओगे और ये लाठी तुमें सही दिशा बताएगी एक महिने से जो राजा विक्रम को मारने का शडियंत्र हम तैयार कर रहे है आप उसे पूरा करने का समय आ गया है हमारे लोग हमें ही मारने की बात कर रहे है इन घर के भेदियों को तो सबक सिखाना होगा रुकिये महाराज ये तो केवल सैनिक है उनके पीछे जरूर कोई और होगा हमें इंतजार करना चाहिए कोशादीश? इतना बड़ा शड़ेंतर चल रहा था और हमें कोई खबर ही नहीं थी सुनो हमें आज रहा थी राजा विक्रम को समझ गए बप्चाव ऑगें एाई ऑगें इतना बाई जरेक्न कोई एाज आए एना ये इतना अरू अदो केवल महराज विक्रम का महल किधर है क्यों जाना चाहते हो वहाँ हम बड़ी दूर से आये हैं सुना है महराज बड़े द्यालू है और सबकी मदद करते हैं लेकिन मदद चाहिए क्यों दरसल कुछ डाकू हमारे गाउं को लूटते रहते हैं ये जादूई माला और छड़ी है ये ले लो बाला पहनने वाला अद्रिश हो जाएगा और छड़ी सो तल्वारों से भी ज्यादा ताकतवर है जाओ उन डाकू को सबक सिखाओ लेकिन आप ये है महराज विक्रम और मैं उनका सेवक मुझा मुझ सा नहीं कोई दूजा आप लोगों की किस्मत अच्छी थी जो महराज यहीं मिल गए मुझे जवाब मिल गया है दरसल में किस्मत और कर्म दोनों बेहने है दोनों के बीच एक गहरा संबंद है कर्म से ही किस्मत बनती है और किस्मत अच्छी हो तभी अच्छा कर्म करने का मौका मिलता है महराज की जय हो लेकिन दोस्तों अगर अच्छे कर्म नहीं करोगे तो किस्मत कभी साथ नहीं देगी क्यूंकि कर्म और किस्मत दोनों साथ साथ ही चलते है और अब वक्त आ गया है कि मैं भी आपसे विदा लूँ और अब अगली कहानी में मुलाकात होगी दोस्तों